हाय फ्रेंड्स, आप लोगों का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, आज हम ऐसे बीमारी की बात करेंगे जिसे सुनने के बाद हर मरीज अपना यानी कि के बाद हर मरीज जीने की उम्मीद छोड़ देते हैं। तो फ्रेंड्स, उस बीमारी का नाम है कैंसर। यह बीमारी आज बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। डब्ल्यू एच ओ की ताज़ा रिपोर्ट की बात करें तो डब्ल्यू एच ओ की ताज़ा रिपोर्ट की बात करें तो आने वाले वक्त में हर दस भारतीयों में हर दस भारतीयों में से एक को कैंसर हो सकता है और हर पंद्रह में से एक मरीज की जान जा सकती है और आने वाले बीस वर्षों में इसकी संख्या डबल हो सकती है। तो इस जागरूकता को फैलाने के लिए, इस रोकथाम को फैलाने के लिए हर वर्ष चार फरवरी को वर्ल्ड कैंसर डे मनाया जाता है। फ्रेंड्स, हमारे भारत में पिछले पाँच वर्षों में बाईस लाख से ज़्यादा मरीजों की संख्या बढ़ी है और इनमें से लगभग आठ आठ लाख मरीजों की जान भी जा चुकी है। तो फ्रेंड्स, इस कैंसर के <clears throat> सबसे ज़्यादा जो केस आए, यानी कि सबसे ज़्यादा कैंसर होने माने रिपोर्ट आई है, सबसे ज़्यादा कैंसर होने की रिपोर्ट आई है वो है लेडीज़ों में Breast cancer. फ्रेंड्स, आजकल ब्रेस्ट में गांठ गांठ का रूप जो होता है वो गांठ का रूप से वो कैंसर में बदल जाता है। फ्रेंड्स, आइए हम हर रोज़ न जाने कहीं ना कहीं हम अपने <clears throat> बुलावा करें, यानी कि हम इसे खा रहे हैं, कैंसर यानी कि आमंत्रण दे रहे हैं। फ्रेंड्स, आइए हम इन तीन जंक भरे फूडों के बारे में जानते हैं जिससे इस बीमारी के होने की ज़्यादा खतरा रहता है। हम हमें ज़्यादा से ज़्यादा हम अपने घर <clears throat> घरेलू खान पान में ही ध्यान देना चाहिए। हमें बाजारू यानी कि इस प्रकार की चीज़ों से हमें इस प्रकार की चीज़ों से बचना चाहिए। ज़्यादातर हमें घरेलू माने <clears throat> घरेलू खान पान उपयोग करना चाहिए। फ्रेंड्स, आइए यह कौन कौन सी माने यह कौन कौन सी फूड है जिसे जिसे खाने के बाद इस बीमारी की संभावना ज़्यादा बढ़ जाती है। ये अगर आपको इस बीमारी यानी कैंसर से बचना है तो आपको सबसे पहले खाने पीने से जुड़ी आदतों में सुधार करना चाहिए। ऐसा इसलिए क्योंकि विभिन्न शोधकर्ताओं ने अध्ययन में पाया है कि रोज़ाना खाई जाने वाली कुछ चीज़ों कुछ शरीर में धीरे धीरे कैंसर पैदा कर सकती है। कैंसर एक खतरनाक जानलेवा बीमारी है। कैंसर के कई अलग अलग प्रकार हैं और कई संभावित कारण भी है। खाने पीने से जुड़ी आदत, गलत आदतें भी कैंसर का एक प्रमुख कारण है। हालांकि जन्मजात कारणों को रोकना मुश्किल है, लेकिन बाहरी कारक जैसे जीवन शैली और खान पान की आदतों पर कंट्रोल करके कैंसर से बचा जा सकता है। शोध से पता चला है कि अस्सी से नब्बे प्रतिशत घातक ट्यूमर बाहरी कारकों से संबंधित होते हैं। अगर आपको इस बीमारी से बचना है तो आपको सबसे पहले खाने पीने की जुड़ी आदतों में सुधार करना चाहिए। ऐसा इसलिए क्योंकि विभिन्न शोधकर्ताओं ने अपने अध्ययन पाया है कि रोज़ाना खाई जाने वाली कुछ चीज़ें धीरे धीरे शरीर, हमारे शरीर में कैंसर का रूप ले लेती है। कुछ खाद्य पदार्थ टाइप जैसे दो डायबिटीज़, मोटापे के जोखिम को बढ़ा सकते हैं तो कुछ कैंसर से जुड़े होते हैं। कई खाद्य पदार्थों में कार्सिनोजन होते हैं जो हानिकारक होते हैं, इससे कैंसर पैदा होने की क्षमता होती है। चलिए हम जानते हैं कि किन खाद्य पदार्थों के बारे में शोध लिखा है जो कि विभिन्न प्रकार के कैंसर के खतरे को बढ़ाया जा सकता है। पहला है सॉफ्ट ड्रिंक और सोडा। मोटापा कई तरह के कैंसर का कारण बनता है, इसलिए स्वस्थ वजन बनाए रखना जरूरी है। नियमित रूप से सॉफ्ट ड्रिंक और सोडा जैसी चीज़ों का सेवन करने से मोटापा बढ़ता है और यह समस्या आगे चलकर कैंसर पैदा कर सकती है। और दूसरा फास्ट फूड, जिन्हें जंक फूड भी कहा जाता है, जिसे जहरीले रसायन होते हैं, जिसमें जहरीले रसायन होते हैं जो कैंसर और कई अन्य स्वास्थ्य संबंधित समस्याओं का कारण बनते हैं। एक अध्ययन के अनुसार फास्ट फूड में फटलेट्स होता है, जो फैटलेट्स एक यौगिक है जो प्लास्टिक सामग्री को लचीला बनाता है। यह रासायनिक यौगिक कई स्वास्थ्य समस्याओं से जुड़ा हुआ है, जिसमें कैंसर, इनफर्टिलिटी, लीवर डैमेज और यहाँ तक कि अस्थमा अटैक भी शामिल है। और तीसरा है कैंसर का बड़ा कारण शराब। बहुत से लोगों लोग कभी कभार शराब पीने का आनंद लेते हैं। डॉक्टरों का सुझाव है कि शराब का सेवन जितना हो सके कम करना चाहिए। शराब के सेवन से कैंसर के रूप में जुड़े हुए जिनमें पेट, ब्रेस्ट, लीवर, मुंह, गला और एसोफेगस आदि शामिल है। जब आप शराब का सेवन करते हैं तो आपका लीवर अल्कोहल के एसिटाल्डिहाइड में तोड़ मरोड़ कर डिस्प्ले है फ्रेंड्स, यह थी थोड़ी सी जानकारी जो भी, लेकिन इससे ज़्यादा जानकारी के लिए हम डॉक्टर यानी आप डॉक्टर सलाह ले सकते हैं। फ्रेंड्स, यह थी मेरी फ्रेंड्स थोड़ी सी जानकारी। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी हुई, अच्छी लगी प्लीज़ लाइक कर दे, कमेंट करें और चैनल पर पहली बार तो बेल बटन ऑल करना भूले। वीडियो देख ले, धन्यवाद। है।